हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। चाहे आप H S S C C E T से जुड़े हुए हैं, चाहे आप टी जी टी से जुड़े हुए हैं, चाहे आप group d से भर्ती से जुड़े हुए हैं, चाहे आप लग चुके हैं उन युवाओं में से हैं बीस ग्रुपों में से, चाहे आप बाकी के ग्रुपों में से हैं। H S S C C E T T G T group D नया विधेयक आएगा नौकरियों के लिए, जल्दी देख लो आप सभी। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री साहब के कई बयान आए हैं, उन बयानों को हम देखने वाले हैं। यहाँ पर आप देखिए, पहली बात तो ये है कि मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि hssc अगले दो महीने में पचास हज़ार पदों पर भर्ती पूरी कर लेगा। ठीक है, ये मुख्यमंत्री साहब ने कल स्टेटमेंट दी है। और फिर कहा है ग्रुप सी और group d में जो कर्मचारी लग चुके हैं उनकी नौकरी सुरक्षित है। ठीक है, और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि hssc में दो सदस्य भी नियुक्त हो गए हैं, आगामी दो महीने में पचास हज़ार नौकरी। और ये देखिए, कल सुप्रीम कोर्ट में जो इनकी याचिका है hssc की हरियाणा सरकार की, वो खारिज हो गई है और कहा है कि हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसी को मानना है, उस वो सही है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए आप, किसी की भी नहीं जाएगी नौकरी, विधेयक क्यों न लाना पड़े। तो जिन भी लोगों ने नौकरी ज्वाइन कर रखी है उनके लिए स्टेटमेंट दी है कि आपकी नौकरी नहीं जाएगी, यदि ज़रूरत पड़ी तो हम विधेयक भी पास करा लेंगे विधानसभा में। ठीक है, और जैसे मामले ये अभी सुप्रीम कोर्ट से हाई कोर्ट से आए हैं, तो अब क्या है, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बाईस की जो भर्तियां हैं ना, उनमें भी कोर्ट केस होंगे, लेकिन उन चीज़ों का इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की स्टेटमेंट है उसके अनुसार। तो यहाँ पर ये कहा गया है जो भी साथी हैं जो लगे हुए हैं उनकी नौकरी नहीं जाएगी। और पाँच नंबर के भी इन्होंने एक न्यूज़पेपर में कहा है कि हम पाँच नंबर देने के लिए गरीबों की सहायता करने के लिए बाध्य थे, बाध्य हैं, बाध्य रहेंगे। तो पाँच नंबर के ऊपर भी ये कुछ ना कुछ कोर करने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी सुप्रीम कोर्ट से ऊपर तो अभी ये क्या करेंगे, बाकी खुद के लेवल पे कोई आ, पास कर ले सिस्टम ऐसा तो वो अलग बात है। बाकी मामला गड़बड़ ही है। ठीक है, तो जो साथी लगाना चाहते हैं उनके लिए भी कुछ पॉजिटिव मान सकते हो कि पचास हज़ार नौकरियां होने वाली है। जो लगे हुए हैं वो भी थोड़ा सा पॉजिटिव मान सकते हैं। मुझे अच्छे अच्छे रिजल्ट तब तक मानेगा जब आपके पक्ष में फैसला आ जाएगा। फ़िलहाल जो मुख्यमंत्री साहब कह रहे हैं कि आपकी नौकरी नहीं जाएगी, हम विधेयक लाना पड़े तो विधेयक भी लेके आएंगे, ऐसी स्टेटमेंट दी है लगे हुए युवाओं के लिए। और बचे हुए जो रिजल्ट है, पेंडिंग रिजल्ट है, वो बहुत जल्दी प्रोसेस में लेके आएंगे, ऐसा भी इन्होंने कहा है। ठीक है, ये दोनों ही न्यूज़पेपर की कटिंग मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूँगा, वहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। तो ये अपडेट थी दोस्तों जो आपके साथ शेयर करनी थी। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।